दोस्तों स्टाप्लस के पॉपुलर सीरियल अनुपमा ने घर घर अपनी ऐसी पहचान बनाई कि टीरपी के सारे मीटर ऊपर चले गए इस शो को फैंस का जबरदस्त प्यार भी मिल रहा है और सबसे जादा प्यार तो अनुपमा का किरदार निभा रही एक्ट्रेस रुपाली घॉति गंगली को मिल रहा है तो चलिए जान लेते हैं अगर अनुपमा से लेकर वन राज तक यह स्टार रोस की कितनी फीस लेते हैं नमबर 12 पर हैं मुसकान बामने सीरियल अनुपमा में मुसकान की बेटी पाकी का करदार निभाने वाली मुसकान बामने को एक दिन के 27,000 रुपे मिलते हैं नमबर 11 पर हैं अंगा बोसले सीरियल अनुपमा में अंगा बोसले नंदनी का किरदार निभाती हैं इन्हें एक दिन की सैड़ी 26,000 रुपे मिलती है नमबर 10 पर हैं अलपना बुच अलपना बुज जो सीरियल में बा का किरदार निभाती हैं इन्हें एक दिन का लगबग 22,000 रुपए वेतन मिलता है नमबर नौ पर है अर्विन बैथ अर्विन बैथ यानि अनुपमा के बाबुजी को एक दिन की फीज करीब 25,000 रुपए मिलती है नमबर आट पर है तस्नीम शेख तस्नीम शेख को कई टीवी सीरियल में निगेटिव रूल करते देख चुके हैं इसमें भी तस्नीम निगेटिव रूल में ही नजर आती है इनके किरदार का नाम राखी दवे है इन्हें एक दिन की सेलरी 28,000 रुपए मिलती है नमबर साथ पर है आशीश मलोत्रा वन्राज शाह और अनुपमा शाह के बड़े बेटे परी तो शाह रोल में नजर आ रहे हैं आशीश को एक दिन की सेलरी 33,000 रुपए दी जाती है नमबर छे पर है निदी शाह सीरियल अनुपमा की किंजल यानी निदी शाह को एक दिन की फीस की तौर पर 32,000 रुपए दी जाते है नमबर पांच पर है पारस कलंगनावत वनराज और अनुपमा की छोटे बेटे समर्शाह का किर्दार निभाने वाले अभी नेता पारस एक दिन का 40,000 रुपए लेते हैं पारस की चोकलेटी बॉय की इमेश लड़ियों को खुब पसंद आती है नमबर चार पर हैं गौरप खन्ना कानपुर के गौरप खन्ना काफी लंबे समय के बाद टीवी पर लोटे हैं इसमें वो अनुझ कभाड या नाम के बिजनसमेन की भूमी का निभा रहे हैं गौरप को एक दिन की फीज 35,000 रुपए मिलती है नमबर तीन पर है मदालसा शर्मा मितुन्दा की बहू और मदालसा शर्मा ने इस सीरियल में काव्या की किरदार से अपनी एक अलग पहचान बनाई है उनके इस नेगेटिव किरदार को लोग खूब पसंद भी करते हैं इन्हें एक दिन के लिए 35,000 रुपए मिलते हैं नमबर दो पर है सुधानशु पांडे बैंड ओफ बॉइस से कैरियर शुरू करने वाले अभिनेता सुधानशु पांडे कई टीवी सीरियल और फिल्मों में नजर आ चुके हैं इस सीरियल में वो वन राज शाह के किरदार में नजर आते हैं इन्हें इस रोल के लिए प्रते दिन 50,000 रुपए दिये जाती है सीरियल अनुपमा की अनुपमा यानि एक्ट्रेस रुपाली गाउनली का किरदार एक ऐसी औरत का है जो सिप परिवार के लिए जीती है रुपाली पहले एक दिन के 60,000 रुपए लेती थी फिर एक दिन के 1,500,000 रुपए लेने लगी और अब खबरों की माने तो उन्होंने अपनी फीस 1,500,000 से बढ़ा कर 3,000,000 रुपए कर दी है तो दोस्तों आपको हमारी न्यूस कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं